कुछ बीस या पच्चीस हज़ार भरने थे और वो आपको शिप पे ज्वाइनिंग लगा के दे देगा, जैसे कि गैली यूटिलिटी में। आज भी याद है कि जिस मैडम ने मेरा इंटरव्यू लिया था, उनका नाम रूबी था, वो शायद आज भी एजेंसी में काम करती हैं। तो मैं सीवी बहुत अच्छी बना के लेके गया, कॉन्फिडेंस डाउन हो गया। लेकिन ये अच्छा था कि उन्होंने कहा, जो वहाँ के स्टाफ थे, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, अगर आपको उनकी इंग्लिश समझ में नहीं आती है तो आप। नमस्कार सभी को, आप सबका स्वागत है मेरे नए ब्लॉग में। जय श्री राम। तो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरी लाइफ जर्नी कि मैं Cruise Ship पे कैसे पहुँच गया, मैंने किस होटल में काम किया या क्या मेरा वर्किंग एक्सपीरियंस था, आ, कहाँ पे मैंने पढ़ाई करी, कॉलेज वगैरह, क्योंकि एक भाई जानना चाहते हैं तो उन्होंने मेरी लास्ट वीडियो पे कमेंट किया था, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो मुझे भी लगा कि सही है, अपने बारे में बताया जाए, अपनी जर्नी के बारे में बताया जाए कि मैं Cruise Ship पे कैसे पहुँचा, तो आपको भी थोड़ा हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और पूरा वीडियो देखिए। जो मेरे चैनल पर नया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, और बाकी के अपने पुराने सब्सक्राइबर भाई को तो बस यही कहूँगा कि लाइक कमेंट एंड शेयर। तो मेरा कोई भी प्लान नहीं था या कोई भी ड्रीम नहीं था, जैसे कि बहुत लोगों का होता है मेरा सपना है, या ना ही मैं किसी से इंस्पायर हुआ था कि मुझे Cruise Ship पे जाना है। बचपन से कॉलेज भी कर रहा था तब तक भी कोई आइडिया नहीं था। हुआ ऐसा था कि मैंने बीबीए किया हुआ है, bachelor in business administration, I am graduate from there. तो कॉलेज के टाइम पे जब बीबीए कर रहे थे, इलेवन ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद में किसी ने कहा था कि बीबीए की डिग्री आप कर लेते हो तो आपको आराम से फर्स्ट टाइम तीस हज़ार सैलरी मिल जाती है, ऐसा सुना था। और आपको कहीं जॉब लेने की जाने की दिक्कत नहीं है, वो कॉलेज में ही आते हैं, कैंपस रिक्रूटमेंट होता है तो आपको जॉब मिल जाती है। तो उस सोच के हमने बीबीए, चलो ठीक है बीबीए कर लेते, तीस हज़ार मिलेंगे, ठीक है कोई बात नहीं। लेकिन जब कॉलेज करते करते पता चला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप कोई भी डिग्री करो, फ्रेशर को आठ दस हज़ार से ही शुरू होता है। उस टाइम पे आठ दस हज़ार, आज मुझे पता है आज बारह या पंद्रह मिल जाता है, लेकिन उस टाइम पे आठ दस हज़ार से ही आपको एंट्री हो गई। आ, समझ में आया धीरे धीरे। तो सेकेंड ईयर में था मैं, और मेरे आ, भाई भैया हैं, मामा के लड़के, वो ऑलरेडी क्रूज़ पे थे और उन्हें दो तीन कॉन्ट्रैक्ट हो चुके थे, और उन्हें देख के लगने लगा कि हाँ भाई ठीक है, क्रूज़ पे जाते हैं, शिप पे, और अच्छा पैसा, जैसे कि वो रहते थे, तो एक फील आता था कि हाँ चलो हम भी कुछ ऐसा ही करेंगे, लेकिन श्योरिटी नहीं था। तो फिर जैसे तैसे हमने कॉलेज अपना कंप्लीट किया, थर्ड ईयर फाइनल सब कंप्लीट किया, और ऐसा सोच के रखा था कि जैसे ही कॉलेज कंप्लीट हो जाएगा जो भी पहली नौकरी मिलेगी वो अपन करेंगे। तो अभी भी माइंड में ऐसा था नहीं कि हमें शिप पे जाना है या इंडिया से बाहर भी जाना है, ऐसा मैंने कुछ नहीं सोचा था। बस और नॉर्मली सोचता था कि एक सिंपल सी लाइफ चाहिए, पर ऐसा लगता था कि जिस हिसाब से अपनी फैमिली कंडीशन थी, हम मिडिल क्लास फैमिली के लोगों को लगता था कि थोड़ा ज़्यादा पैसा कमाएँगे तो अच्छा रहेगा, अपने घर को सपोर्ट कर सकते हैं, अपनी फैमिली की लाइफस्टाइल बदल सकते हैं। और घर का बड़ा बेटा होने के नाते भी सबकी नज़र मुझ पे ही थी कि ये कुछ अच्छा करेगा ताकि हमें अच्छा होगा, मतलब हमारी लाइफ इम्प्रूव होगी। तो कॉलेज ख़त्म होते ही अपने पहली जॉब पकड़ी और मेरा दोस्त था जो वहाँ पे उसकी जॉब लगी थी और वो काम कर रहा था, तो उसने मुझे सजेस्ट किया, मैंने भाई नेकी और पूछ पूछ करेंगे, ज़रूर करेंगे, चाहे कैसी भी जॉब हो अपन को करना है, क्योंकि अपन को सेल्फ डिपेंडेंट बनना था, इंडिपेंडेंट होना था, घर को सपोर्ट करना था। तो जॉब करी अपन ने और वो कंपनी का नाम था PCI, pest control India. आज उस कंपनी का नाम है रेंटोकिल पीसीआई, तो नाम चेंज हो गया और बहुत अच्छी कंपनी थी। कंपनी के बारे में भी मैं आपको बताता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से ही मेरी Cruise Ship की लाइफ की जर्नी जो शुरू हुई थी। वैसे ये कंपनी एक पेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है और ये इंडिया की पहली और लार्जेस्ट पेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है। बहुत अच्छा बिजनेस करती है। पेस्ट मैनेजमेंट यानी कि जैसे कि किसी भी घर में, हॉस्पिटल में, फाइव स्टार होटल में जैसे कि पेस्ट की प्रॉब्लम्स होती है, पेस्ट यानी कि अपने एंट्स, कॉकरोचेस, बैड बग्स, तो इनकी सर्विस करती है। और मेरी वहाँ पे जॉब लगी थी as a customer service executive, यानी कि सेल्स जॉब इन सिंपल। जैसे कि अब अगर आपके घर में कोई पेस्ट की प्रॉब्लम है और हमारी कंपनी फर्स्ट एंड लार्जेस्ट थी, तो हम लोग एक ब्रांड क्रिएटर थे, तो हमें कोई बिजनेस की ऐसे जाने की ज़रूरत नहीं थी, बिजनेस हमारे पास खुद आता था। तो कस्टमर लोग फ़ोन करते थे ऑफिस में, तो मेरा एक एरिया दिया रख दिया था, तो वहाँ पे मैं जाता था, जो मेरे एरिया के कॉल्स होते थे उन्हें अटेंड करता था, इंस्पेक्शन करता था और उनके समझाता था कि ये ये ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, इतना इतना आपका पैसा होगा, कॉन्ट्रैक्ट लेटर बनाता था और फिर ऑपरेशन टीम को दे देता कि आप अभी टेक्नीशियन भेजो। तो काफ़ी अच्छी जॉब थी, बहुत मज़ा आ रहा था। मैं सच बताऊँ तो वहाँ पे आज भी मुझे वो मेमोरीज याद आती हैं, क्योंकि वहाँ पे इस तरह का स्टाफ था, मैनेजमेंट बहुत ही सपोर्टिव था, तो बहुत अच्छा था। तो हुआ यूँ कि वहाँ पे काम कर रहे थे और मेरे एक और कज़न भाई है, मामा का लड़का ही, तो वो शिप पे जाने की तैयारी यहाँ वहाँ ढूंढ रहा था। उसका और मेरा ग्रेजुएशन दोनों का साथ साथ हुआ था। तो फैमिली में भी ऐसा ही लग रहा था कि ये कर रहा है तो हमारा लड़का भी शिप पे जाए, क्योंकि एक मामा के लड़के ऑलरेडी शिप पे हैं और दूसरा वाला ट्राई कर रहा है, कोशिश कर रहा है। तो घर में भी मेरे मम्मी पापा भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये क्या यहाँ पे जॉब जॉब कर रहा है। और मेरी पहली जॉब साढ़े नौ हज़ार रुपये मुझे सैलरी मिलती थी उस टाइम पे। आ, क्या ये जॉब कर रहा है, शिप पे जाने की तैयारी करे। तो मेरे जो कज़न एक और भाई थे जो ऑलरेडी शिप पे थे, वो आए, उन्होंने मुझसे पूछा कृष्णा क्या कर रहा है। मैंने कहा कि भैया ऐसे ऐसे ये कंपनी में काम कर रहा हूँ, पेस्ट कंट्रोल वाली कंपनी है। तो उन्होंने मुझे कहा कि करता रहे, लगा रहे, और शिप पे भी ये पोजीशन होती है, और एमएससी अभी बहुत ग्रो हो रही है, मैं जो एमएससी कंपनी में काम करता हूँ, बहुत ग्रो हो रही है और वैकेंसीज आएंगी, जैसे ही आई तू अप्लाई कर लेना। मैंने बोला ठीक है भैया। तो जैसे दूसरा कज़न है वो उसने एक एजेंट को पकड़ा था, तो वहाँ पे वो मुझे भी ले गया फैमिली से, मम्मी पापा से बात करके, तो मैं भी चला गया वहाँ पे। थोड़ी सी वहाँ पे मीटिंग हुई, ऐसे ऐसे होगा, मतलब वहाँ पे कुछ बीस या पच्चीस हज़ार भरने थे और वो आपको शिप पे ज्वाइनिंग लगा के दे देगा, जैसे कि गैली यूटिलिटी में, यानी कि आपको गैली यूटिलिटी में आपको मैं और एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें समझाऊंगा गैली यूटिलिटी होता क्या है। तो वो जॉब आपको लगा के देगा। फिर जैसे ही आपकी जॉब लग जाती है, वहाँ पे शिप पे पहुँचेंगे, तब आपकी सैलरी में से कुछ परसेंट उसको कट होगा। तो मैं वहाँ पे सेमिनार अटेंड किया मैंने, लेकिन मुझे कोई उसमें इंटरेस्ट नहीं आया, मतलब मुझे कुछ ऐसा फील ही नहीं आया कि ऐसा लगा कि ये फेक है, कुछ होने वाला नहीं है। आ गया घर पे और घर वालों को भी डिसीजन दे दिया कि नहीं मुझे ठीक नहीं लगा। वैसे वो कज़न भाई उन्होंने ट्राई किया था, उन्होंने वहाँ पे अप्लाई किया और उन्होंने जो प्रोसेसिंग फ़ी थी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वो भी भरे, लेकिन वो एजेंट कुछ नहीं कर पाया, तो पैसे उनके रिटर्न हो गए थे, बैक हो गए थे। अब जैसे कि मेरे दूसरे भाई ने कह दिया है कि शिप पे होती है वैकेंसी, तो मैं ठीक है चलो यहाँ हो जाएगा। पर ऐसे सच बताऊँ तो फिर भी ऐसा कोई ये नहीं था कि शिप पे जाना ही जाना है। ऐसा लग रहा था ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी जब मैं जॉब कर रहा था तो साढ़े नौ हज़ार मुझे मिल रहे थे और छः महीने बाद मुझे कुछ तेरह हज़ार मिलने वाले थे और नौ महीने बाद जैसे मैं कंफर्म हो जाऊँगा तो बीस इक्कीस बाईस हज़ार मिलने वाला था। ऐसा सोच रहा था ठीक है बीस बाईस हज़ार अपनी सिंपल नॉर्मल लाइफ जिएंगे, अच्छा अपने घर वालों के साथ रहेंगे। फिर हुआ क्या, जैसे कि मेरे जो मैंने अपने जो कलीग थे जो मेरे साथ काम करते थे उन्हें बताया कि ऐसे ऐसे शिप पे भी वैकेंसी होती है पेस्ट कंट्रोल की, मेरा भाई बता रहा था, तो अप्लाई करना, और मैंने उन्हें सजेस्ट किया। और वैसे ही कुछ दिनों बाद न्यूज़पेपर पे आ जाता है कि ऐसे ऐसे एमएससी में पेस्ट कंट्रोल की वैकेंसी है। तो मैंने उनको बताया, वो मेरे से काफ़ी सीनियर थे, दो दो साल का एक्सपीरियंस था, वो कंपनी में काम कर रहे थे। तो उनके साथ मैंने भी अपनी सीवी डाल दी थी, लेकिन मुझे कॉल नहीं आया था। मैंने ही पहले उन्हें बताया था कि ऐसा ऐसा है, और उन दोनों को कॉल आ गया इंटरव्यू के लिए, और वो लोग इंटरव्यू में चले भी गए और वो क्लियर भी हो गया और वो सेलेक्ट भी हो गए एमएससी के लिए। तो मैंने ये सोचा कि मेरे पास कुछ उस टाइम पे तीन या चार महीने का एक्सपीरियंस था, तो मैंने ये सोचा कि शायद मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है तो इसलिए उन्होंने मेरी सीवी को शॉर्टलिस्ट नहीं किया होगा या देखा नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे लिखा था कि मिनिमम सिक्स मंथ एक्सपीरियंस होना ही चाहिए। अब थोड़ा सा बुरा भी लग रहा था कि मैंने ही किसी को सजेस्ट किया, वो ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं और मेरा कुछ अता पता नहीं। तो ठीक है, कुछ नहीं, अपन अपने काम में कंटिन्यू मस्त थे। फिर एक और पोस्ट आया, शायद वो फेसबुक पे आया था या न्यूज़पेपर पे आया था, तो ये मेरे वो भैया ने ही बताया था, वो इंडिया में ही थे, घर पे ही थे। तो उन्होंने मुझे बताया, कृष्णा ये देख, वॉक इन इंटरव्यू के लिए गोवा में एक नॉर्थ साइड में होटल है, वहाँ पे ये लोग वॉक इन इंटरव्यू के लिए आ रहे हैं, यानी कि कोई भी जा सकता है।
तो उन्होंने बताया कि तू भी अपने इंटरव्यू के लिए चला जा और पेस्ट कंट्रोल की यहाँ पे इन्होंने वैकेंसी डाली हुई है। मैंने कहा ठीक है भैया, मैं चला जाऊँगा। तो जैसे तैसे ऑफिस में उस दिन की मैंने छुट्टी ली जहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू था। और मेरे मैनेजर भी काफ़ी सपोर्टिव थे, मैंने उनसे कुछ छुपाया नहीं। जो मेरे मैनेजर जिनको मैं रिपोर्ट करता था, तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, कहा कि कोई बात नहीं, सब कुछ मैं देख लूँगा, तू जा इंटरव्यू के लिए। तो जैसे कि मेरे जो कलीग थे वो ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके थे, थोड़ा उनसे एक्सपीरियंस लिया कैसे क्या करना है, कैसा इंटरव्यू रहेगा। तो वो तो डायरेक्ट मुंबई गए थे, उन्हें मुंबई बुलाया था, लेकिन मेरा गोवा में वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है, जो कि मैंने लाइफ में कभी भी वॉक इन इंटरव्यू ऐसा कभी भी माहौल देखा ही नहीं था। और इंटरव्यू कुछ दस या साढ़े दस बजे था, मुझे अभी ठीक से टाइम याद नहीं आ रहा। तो भैया ने कहा था कि तू साढ़े आठ बजे या आठ बजे ही पहुंच जाना, क्योंकि वॉक इन इंटरव्यू होगा, बहुत लोग आएंगे, नंबर आने में दिक्कत होगी। मैंने कहा ठीक है। और मैं जैसे उन्होंने कहा था आठ या साढ़े आठ बजे पहुंच गया था, मेरे एक दोस्त को लेके गया था, आठ या साढ़े आठ बजे मैं पहुंच गया था वहाँ पे। और वहाँ पे मैं देखता हूँ कि इतनी गर्दी, इतने लोग आए हुए हैं, गोवा से ही नहीं बल्कि लोग कलकत्ता, कर्नाटक, मुंबई, दिल्ली, कन कहाँ कहाँ से लोग आए हुए हैं इंटरव्यू के लिए। बहुत लोग आए थे और मैं देख कर ही ऐसे लग रहा था कि मैं आठ बजे आया हूँ, मुझे लगा मैं जल्दी पहुँच जाऊँगा, लेकिन ऐसा लग रहा था कि मुझे और जल्दी आ जाना चाहिए था, छः बजे ही आ जाना चाहिए था, इतनी लाइन लगी थी। और जो एमएससी से जो इंटरव्यू लेने आए थे वो भी क्राउड को इतना मैनेज नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि उनकी भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतने लोग आएंगे। मेरे ख्याल से हज़ार लोग तो होंगे ही होंगे, क्योंकि बहुत बहुत लाइन थी। मैं ठीक से फिगर मुझे पता नहीं, लेकिन बहुत लाइन थी, बहुत लोग आए हुए थे। तो जैसे तैसे हम लोग लाइन में रुके थे और कुछ पता नहीं चल रहा था। तो जैसे तैसे हमारी रजिस्ट्रेशन हुई, रजिस्ट्रेशन हम लोगों ने करा लिया था। और अब मैं आपको डायरेक्ट बताऊं तो शाम के चार बज रहे थे, कोई नंबर नहीं, कोई नहीं बुला रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है किन के नंबर आ रहे हैं, कौन इंटरव्यू दे रहा है, क्या है। हम तो बस एक भीड़ में खड़े हैं। तो फिर जैसे तैसे मेरा नाम आ जाता है, क्योंकि मैं पेस्ट कंट्रोल में था, तो पेस्ट कंट्रोल में शायद ही कोई होगा जिन्होंने अप्लाई किया होगा, एक या दो लोग। तो मेरा नंबर आ गया, चार बजे पाँच बजे मेरा इस कुछ ऐसा नंबर आया, मुझे बुलाया। वहाँ पे काउंटर पे मैंने अपनी सीवी दी और उन्हें वेट करने के लिए कहा। तो थोड़ी देर वहाँ पे वेट किया और मेरा नाम बुलाया। तो मुझे आज भी याद है कि जिस मैडम ने मेरा इंटरव्यू लिया था उनका नाम रूबी था, वो शायद आज भी एजेंसी में काम करती हैं। तो मैं सीवी बहुत अच्छी बना के लेके गया था, क्योंकि मुझे पता था कि पेस्ट कंट्रोल में क्या काम की वहाँ पे ज़रूरत है, वही मैंने अपनी ड्यूटीज़ जो अपनी सीवी में था डाला हुआ था। जैसे कि आपके लिए भी एक सजेशन है, जैसे कि कोई भी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो और वहाँ पे काम क्या होने वाला है अगर वो आप पता कर लेते हो, जैसे कि किसी भी कंपनी में मानो शिप में ही, जैसे कि मैं अपना एग्जांपल दूँ, पेस्ट कंट्रोल का वैकेंसी थी। तो पेस्ट कंट्रोल में वहाँ पे वो लोग को चाहिए कि एक ऐसा बंदा जिसे पेस्ट की इंफॉर्मेशन हो, नॉलेज हो। और जैसे कि मैं बीबीए वाला था और ये काम था बीएससी लोगों का, लेकिन मुझे ट्रेनिंग मिली हुई थी तो मुझे पेस्ट की एकदम से नॉलेज थी, आ, पूरी मेरे पास नॉलेज थी। तो वही उनको चाहिए था कि पेस्ट के बारे में से नॉलेज हो और इंस्पेक्शन ये सब सही से करता हो। तो मेरा इंटरव्यू शुरू हुआ और उन्होंने मुझसे पहला क्वेश्चन ये कहा कि tell me about yourself. जैसे कि हर इंटरव्यू में हर जगह पे यही क्वेश्चन पहला होता है, तो यही मुझसे पूछा। तो मैंने बताया अपने बारे में कि आ, मैं ऐसे ऐसे, मेरा नाम, मेरी फैमिली के बारे में, पापा क्या करते हैं, कितने भाई बहन हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने बताई। और मैं कॉलेज कहाँ से क्या हुआ है, किस चीज़ में मैंने ग्रेजुएशन की हुई है और करंटली मैं कहाँ पे काम कर रहा हूँ, तो ये चीज़ मैंने बताया। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि do you know about MSC, मतलब वो जानना चाहते थे कि तुम कंपनी के बारे में क्या जानते हो। तो मैं ऑनलाइन पढ़ के गया था कि एमएससी के हेड ऑफिस कहाँ पे है, कॉरपोरेट ऑफिस कहाँ पे है, कितनी बड़ी कंपनी है और कितनी शिप्स है कंपनी के बारे में, इस शिप क्रूज इंडस्ट्री जो पैसेंजर को घुमाती है, ये वो, ऐसी इन्फॉर्मेशन मैंने उनको दे दी। अब तीसरा क्वेश्चन उनका ये था कि क्रूज़ पे क्यों ज्वाइन होना चाहते हो। तो मैंने कहा कि क्रूज़ पे मैं इसीलिए ज्वाइन होना चाहता हूँ क्योंकि I want to support my family. जैसे कि मैं क्रूज़ पे जाऊँगा तो मुझे अच्छे पैसे मिलेंगे, तो उससे मैं अपनी फैमिली को एक अच्छी लाइफ दे सकता हूँ, अच्छी लाइफस्टाइल इंप्रूव कर सकता हूँ। तो यही आपको बताना है कि ज़्यादा लोग ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरा एक ड्रीम है, मुझे पूरी दुनिया घूमनी है, ये नहीं, क्योंकि हम जा रहे हैं वहाँ पे काम करने के लिए, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए। तो वही आपको बताना है कि या तो आप ऐसे बता सकते हो कि मेरे जैसे कि इसी काम में मैंने इंडिया में काम किया हुआ है, तो अब मैं इसको एक अलग लेवल पे लेके जाना चाहता हूँ, एक अलग एक्सपीरियंस देखना चाहता हूँ कि शिप पे कैसे क्या काम होता है, वहाँ का एक्सपीरियंस लेना चाहता हूँ। इस तरह से आप बता सकते हो। तो ये हो गया। अब मेरा चौथा क्वेश्चन उन्होंने मुझसे पूछा कि जो जहाँ पे आप काम करते हो वहाँ पे आप कैसे क्या होता है आपका काम, मतलब क्या करते हो वहाँ पे। तो मैंने उसके बारे में बताया कि क्योंकि मुझे पता था अब उन्हें जानना है कि जो शिप पे जैसे कि उनको क्राइटेरिया चाहिए था वो चीज़ उन्हें जाननी है कि मुझे आती है कि नहीं। तो मुझे पता चल गया था कि उन्हें जानना है कि इसे पेस्ट की कितनी नॉलेज है, क्योंकि वहाँ पे आपको टेक्निकल नॉलेज ज़्यादा चाहिए थी। यहाँ पे हम तो टेक्निकल नॉलेज मेरे पास 25% मतलब यूज़ होती थी और 75% तो अपनी सेल्स के स्पीच के वजह से, क्योंकि कस्टमर बुकिंग रहता था। तो मैंने उसको उल्टा किया, 75% मैंने टेक्निकल नॉलेज उन्हें बताई। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि अब कॉकरोच है तो कॉकरोच कितने प्रकार के होते हैं और उनकी लाइफ साइकिल क्या होती है, कैसे क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैंने उनको बताई पेस्टों के बारे में। तो उन्हें लगा कि हाँ इसे टेक्निकल नॉलेज पता है और उन्हें चाहिए भी वही था। तो उन्होंने मुझसे कहा कि अगर हम अभी आपको थोड़े दिनों में मुंबई बुलाओगे तो आपको आना होगा, वहाँ पे आपका फाइनल इंटरव्यू हो सकता है। ऐसे मैंने कंफर्म नहीं किया, उन्होंने ऐसे ही कहा कि आपकी शॉर्टलिस्ट करेंगे और फिर हम आपको मेल करेंगे कि ऐसे ऐसे आपका नंबर और मेल आईडी छोड़ जाओ।
तो मैंने छोड़ दिया और जब मैं बाहर आया तो थोड़ा सा अच्छा लगा क्योंकि इंटरव्यू मेरा एक अच्छा गया था और उन्होंने लाइक डायरेक्टली तो नहीं कहा था कि तुम मुंबई आने वाले हो, लेकिन उन्होंने कहा था कि शायद तुम्हें मुंबई बुलाएंगे फाइनल इंटरव्यू के लिए। तो गया, घर पे कॉल किया, मम्मी ऐसा, पापा ऐसा, अपना इंटरव्यू गया, ये वो। तो एक अच्छी खुशी मिली क्योंकि सुबह के आए थे अपन आठ, साढ़े आठ बजे के और पाँच बजे अपना इंटरव्यू जैसे कि हुआ। तो और ऊपर से हम साउथ गोवा में रहता था मैं, तो नॉर्थ गोवा में हम लोग गए हुए थे। तो बहुत ही एक अच्छा लगा क्योंकि इतनी मेहनत के बाद इतने दिन बगैर खाए पिए थे हम लोग वहाँ पे, अपना इंटरव्यू फाइनल हो गया। तो आया, फिर अपना करंटली नॉर्मली अपनी जॉब शुरू की, अपने लाइक करते थे अपन काम, कोई ऐसा ये नहीं पता था कि कब कॉल आएगा। तो एक दिन अचानक से कॉल आ गया कि आपको ये ये तारीख को मुंबई आना है, आपका फाइनल इंटरव्यू होने वाला है और हम आपको मेल कर देंगे कि लोकेशन के साथ और आपको कैसे क्या आना है। तो ठीक है कहा मैंने। और फिर मैंने जो मेरे भैया थे जो ऑलरेडी क्रूज़ में हैं उन्हें फ़ोन किया कि भैया ऐसे ऐसे मुंबई बुला रहे हैं तो आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू तो मैंने देख लिया, झेल लिया क्योंकि <laughs> गोवा में ही था, लेकिन मुंबई तो आपको मेरे साथ आना पड़ेगा क्योंकि एक सपोर्ट की ज़रूरत थी कि इंटरव्यू कैसा क्या होता है। तो उन्होंने भी कहा कि कोई बात नहीं, मैं चलूँगा। तो जैसे कि मेरा इंटरव्यू के एक दिन पहले हम लोग ट्रेन में बैठ गए, तो ट्रेन से कुछ दस घंटे लगते हैं मुंबई पहुँचने के। और उन्होंने कहा था कि आपको फॉर्मल्स में आना है, ब्लेज़र पहन के आना है, तो कंपलसरी ये चीज़ थी। तो मैंने उस हिसाब से अपनी तैयारी कर ली थी और वहाँ पे हम लोग पहुँचे। तो सुबह ही पहुँच गए थे वहाँ पे भी, कुछ छः बजे या सात बजे पहुँच गए थे, क्योंकि पता था वॉक इन इंटरव्यू में जिस तरह का हाल हुआ था तो वो फिर से नहीं हमको एक्सपीरियंस करना था। तो हमारी ट्रेन की टाइम भी हमने उसी तरह से बुक किया था। और एमएससी का ऑफिस अंधेरी कुरला में है, ईस्ट में। तो वहाँ पे हम लोग पहुँच गए और फॉर्मल्स एकदम पहन लिए थे हमने, चेंज कर लिए थे और ब्लेज़र भी पहन लिया था। तो उन्होंने देखा और जिस तरह से उन्होंने सेटलमेंट की, वहाँ पे भी बहुत लोग आए थे, बहुत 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 लोग आए थे। तो सबको उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया, ठीक से बैठाया किसका क्या क्या राउंड होगा। और जो लोग ब्लेज़र पहन के नहीं आए थे उन्होंने कहा कि जो ब्लेज़र पहन के नहीं आया है वो इंटरव्यू में नहीं आएगा, उसका इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा, आप जाइए बाहर, ब्लेज़र खरीदिए और ब्लेज़र पहन के आइए। तो मैं तो ब्लेज़र पहन के आया था, तो एक खुशी मिली, चलो ठीक है, अच्छा हुआ हम ब्लेज़र पहन के आए तो हमारा इंटरव्यू होगा। आ, तो हम लोग लाइन में रुके हुए थे और कुछ देर बाद पता चलता है कि आपका इंटरव्यू अभी स्काइप पे होगा, यानी कि जो हमारी सोरेंतो में, इटली में इटली में सोरेंतो में हमारी क्रू मैनेजमेंट की ऑफिस है, तो वो लोग आपका इंटरव्यू लेंगे। तो मैं एकदम से डर गया। मैंने कहा कि ये लोग बाहर के हैं, इनकी इंग्लिश कैसी क्या होगी, कुछ समझ पाएंगे कि नहीं, पूरे से मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो गया। लेकिन ये अच्छा था कि उन्होंने कहा, जो वहाँ के स्टाफ थे, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, अगर आपको उनकी इंग्लिश समझ में नहीं आती है तो आप उनसे कह सकते हो कि आप मैं समझा नहीं हूँ, pardon me and you can ask question again. तो उन्होंने ऐसा कहा था। तो साइड में अपने भैया भी थे, तो उन्होंने भी पूरा मोटिवेट करके रखा था, अरे कुछ नहीं होगा, तू दे लेगा इंटरव्यू। तो वो एक मेरे सपोर्ट सिस्टम थे, मोटिवेट थे, तो हो गया था मैं मोटिवेट, चलो ठीक है, देखा जाएगा, जो होगा वो देखा जाएगा, कर लेंगे इंटरव्यू स्काइप पे। तो मेरा नंबर आया, फिर मुझे बुलाया उन्होंने और बारह या साढ़े बजे, बारह बजे समथिंग ऐसा नाम आया। तो गए और बड़ी सी टीवी लगी हुई थी और सामने एक लैपटॉप था, तो हेडफोन वगैरह डाले अपन ने और वो बंदा आ गया स्काइप पे, जो सोरेंतो से, इटली से इंटरव्यू ले रहा था। तो आ, थोड़ा सा डर था, लेकिन उन्होंने कंफर्टेबल कर दिया जो बंदे ने इंटरव्यू लिया। तो उन्होंने पूछा, ओके कृष्णा, सेम जैसे इंटरव्यू मेरा गोवा में हुआ था वही सारे क्वेश्चन सेम ऐसे ही उन्होंने भी पूछे, okay Krishna tell me about yourself, और फिर क्रूज़ पे क्यों आना चाहते हो, और जैसे कि आपकी पोजीशन में जॉब में आप क्या क्या करते हो, ऐसे ऐसे उन्होंने मुझसे क्वेश्चन किया। तो मैंने सेम जो वहाँ पे कहा था यहाँ पे थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ के गया था और मैं सब समझ गया था और अच्छे से मैंने आंसर किए, जो वो पूछ रहे थे मैंने अच्छे से आंसर किए, मैं रुका नहीं, आंसर देता गया। तो उन्होंने फिर मुझे बताया कि ओके ठीक है, शिप पे आपको स्टाफ कैप्टन होंगे, आपको उन्हें रिपोर्ट करना होगा और ऐसे ऐसे आपको करना होगा, आप रेडी हो? मैंने बोला ठीक है चलेगा। तो इंटरव्यू से बाहर निकला, बाहर आया, भैया को बताया ऐसा ऐसा इंटरव्यू गया अपना, तो उन्हें भी लगा कि हाँ तू सेलेक्ट हो गया। आ, मम्मी पापा को बताया फ़ोन करके कि ऐसा ऐसा हुआ, तो हर घर में खुशी से हो गया कि कृष्णा सेलेक्ट हो गया है करके। तो सेलेक्ट हो गया तो फिर आपको भैया ने कहा कि अभी तेरे एस टी डब्ल्यू कोर्स करने होंगे। तो मुंबई में ही एक एजेंट था, उस एजेंट को हमने कांटेक्ट किया कि हमें S T C W course करने हैं, तो वहाँ पे वो काम हो गया। अब मैं घर आ गया और घर आके अगले ही दिन मुझे मेल आ गया कि welcome to the M S C family. तो ये मेल मैंने अपने भैया को बताया, घर में बताया, सब लोग खुश हो गए, खुशी का किसी का ठिकाना नहीं था कि हाँ भाई अपना लड़का एमएससी में सेलेक्ट हो गया। मेरा कोई भी कोई भी ड्रीम नहीं था, लेकिन मैं हो गया सेलेक्ट। तो मुझे भी अच्छा लग रहा था कि चलो शिप में सेलेक्ट हो गए हैं और सैलरी बहुत अच्छी होगी और अपनी फैमिली के लिए सपोर्ट हो जाएगा, बहुत अच्छा सपोर्ट हो जाएगा। जो चीज़ हम नहीं कर पा रहे हैं अभी वो शायद हम कर लेंगे शिप पे ज्वाइन होने के बाद। तो बहुत अच्छा लगा और मैंने घर पे आके कह दिया कि मम्मी पापा मैं अभी जॉब छोड़ रहा हूँ जहाँ पे मैं काम कर रहा था। तो उन्होंने मुझ पर गुस्सा किया, जिस कंपनी से जहाँ पे तू जॉब करे वहीं से तेरा तू आगे बढ़ा है, वहीं से तुझे एमएससी शिप में तुझे कॉल आया और तू छोड़ना चाहता है अभी, अभी तो काफ़ी टाइम है लगा रहे हैं यहाँ पे। तो मैं समथिंग शायद सितंबर में सेलेक्ट हो गया हूँ, सितंबर में मेरा एक मेल आया था सिलेक्शन का।
तो उसके कुछ दिनों बाद जैसे कि मैंने S T C W course की भी अपनी तैयारी कर ली थी, तो वो मेरे अक्टूबर तक ख़त्म कंप्लीट हो गए थे कोर्स, क्योंकि एजेंसी वाले भी मुझे मेल कर रहे थे कि आपके डॉक्यूमेंट सारी रेडी करो। तो डॉक्यूमेंट्स में जैसे कि S T C W course होता है, येलो फीवर होता है और काफ़ी डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि जिनके ऊपर भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि इस शिप पे ज्वाइन होने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, तो उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं। तो सारे मैंने डॉक्यूमेंट्स रेडी किए और शायद मुझे नवंबर में, मिडल ऑफ द नवंबर में मेल आ गया कि your joining will be on Feb eleven two thousand eighteen. तो मुझे और आप रिप्लाई करो कि आप ये ज्वाइन होना चाहते हो कि नहीं। अब मैंने सोचा, और मेरी बहन की शादी उसी टाइम पे अप्रैल में थी, अप्रैल अठारह तारीख को बहन की शादी थी। तो मेरे लिए दोनों ही चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं बचपन से सोचता आया था कि मैं अपनी बहन की शादी में ये करूँगा वो करूँगा, एज अ ब्रदर हर कोई सोचता है। तो घर में भी उन्होंने ऐसे सोच लिया था कि अगर इसका शिप पे ज्वाइनिंग का कॉल आ गया तो हम इसे शिप पे भेजेंगे, रोकेंगे नहीं। क्योंकि होता क्या है, अगर आप कॉल रिजेक्ट कर करते हो और फर्स्ट टाइम, मैं अभी मेरी लाइक फर्स्ट टाइम है ऑन द कंपनी, और आप कॉल रिजेक्ट करते हो तो आपको एक बैक लिस्ट में डाल देते हैं वो लोग। तो यानी कि आपको बहुत ही रेयर चांसेस है कि आपको सेकंड कॉल जल्दी आएगा, नहीं तो छः सात महीने या एक साल तक आपको बैठना ही पड़ेगा। तो घर में भी सोचा कि ठीक है तू शिप पे चला जा, हम लोग हैं सब यहाँ पे, शादी हो जाएगी मेंटेन। लेकिन मेरे दिमाग में था कि नहीं, रुकना चाहिए <laughs> बहन की शादी के लिए, क्योंकि शादी एक बार होती है। एंड लेकिन घर वाले नहीं चाहते थे, घर वाले चाहते थे कि आप जाओ शिप पे, अपना काम करो, अपना करियर शुरू करो। तो उनका भी कहना सही था, क्योंकि करियर बनना it's not easy, you know, इतना आसान नहीं होता है। आपको आपके सारे काम इतने जल्दी जल्दी हुए हैं, और जैसे कि बहुत से लोग हैं जो अभी भी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो आप जाइए। तो मैंने बोला ठीक है मैं जाता हूँ, आप शादी ये करना, शादी की सारी तैयारी आप करना। तो फिर अपन चले गए शिप पे, जैसे कि मैंने कहा फरवरी इलेवन टू थाउजेंड एटीन हो गए अपन शिप में ज्वाइन। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस, ये थी मेरी लाइफ जर्नी, मैं Cruise Ship पे कैसे आया। तो सच बताऊं, जैसे कि आपको पता चला, मेरा कोई ड्रीम ही नहीं था, पर वो कहते हैं ना कि अगर आपकी किस्मत में कुछ है, किस्मत में लिखा है कि आप Cruise Ship पे काम करोगे, तो सारे रास्ते आपके खोल देती है, और आपका जो प्लान है जो उस तरह से बना देती है किस्मत या ऊपर वाला बना देता है, ताकि आप उस काम को करो, उस काम पे जाओ। तो इस तरह से मैं ज्वाइन हुआ Cruise Ship में। तो ये थी मेरी लाइफ जर्नी, और आई होप कि वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छी लगी हो और अच्छी तरह से समझ में आया हो। तो बहुत से कमेंट आ रहे हैं मुझे वीडियो बनाने के ऊपर अभी, लेकिन मैं बनाऊंगा वीडियो। अब ये वीडियो बनाया है तो बाकी की कमेंट्स है तो उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, और बहुत से लोग इंस्टा पे भी डीएम कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग इतना प्यार दे रहे हो, इतना प्यार कर रहे हो मुझसे। और जो कुछ भी आपको जानना है कमेंट करिए, हम उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे और कमेंट में ही आपको आंसर देंगे जो हम आपको समझा सकते हैं। तो बस इतना ही इस वीडियो में। लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए and subscribe those who are new. Thank you, bye bye, जल्दी मिलते हैं नए ब्लॉग में।